नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। आज एक मार्केट में अच्छा मूवमेंट हुआ बट निफ्टी में ज़्यादा हुआ, बैंक निफ्टी ऑफ में इतना ज़्यादा नहीं हुआ है। तो कल FIN Nifty की एक्सपायरी होने वाली है, किस लेवल पे होगी इसको हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर हम ग्लोबल फ्यूचर्स देखें, क्योंकि ग्लोबल तेज़ी जो हो रही है, बेसिकली जो रिकवरी हुई है वो काफ़ी अच्छी हुई है। और वहाँ पे अगर हम अभी भी देखें तो डाउ फ्यूचर करीब करीब आपका 25 पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर भी 16 पॉइंट ऊपर दिख रहा है। यूरोपियन मार्केट भी फ्लैट है, तो कोई ज़्यादा बड़ी नेगेटिविटी हमें दिख नहीं रही है। ठीक है, तो कल मैंने आपको एक चार्ट पैटर्न बना के दिखाया था कि ऊपर की तरफ एक मूवमेंट हो सकता है। निफ्टी गैप अप खुला बट उतना ज़्यादा गैप अप नहीं खुला, ये अच्छी चीज़ रही हमारे पास। तो एक यहाँ से एक अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ देखने को मिला था। मॉर्निंग में खुला, खुलने के साथ थोड़ा नीचे आया और फिर वन वे में इसने पच्चीस हज़ार को यहाँ पे टेस्ट किया। मेरे को एक्सपेक्टेशंस ये था कि ये लाइफ टाइम हाई लगा सकता था, बट यहाँ पे आके ये अपने आप को हॉल्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कल क्या हो सकता है इसको समझते हैं। तो देखो सिंपल सी चीज़ है, अगर हम बात करें तो लाइफ टाइम हाई का टारगेट अभी भी स्टिल पेंडिंग है, तो कहीं ना कहीं इसको ये हिट करने की कोशिश करेगा। उसके बाद ही हो सकता है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, क्योंकि यहाँ पे एक मोमेंट हुआ है, फिर मार्केट थोड़ा सा साइडवेज जाके इस तरीके से ऊपर की तरफ मूव करने की कोशिश करेगा। ठीक है, अगर हम चार्ट को अंडरस्टैंड करें तो देखो सिंपल सी चीज़ है, सॉरी ऑप्शन चेन को अगर हम अंडरस्टैंड करें तो ऑप्शन चेन में जो हमें दिख रहा है वो क्लियरली दिख रहा है कि आप देखो पच्चीस हज़ार की पुट पे 88 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है, जब तक पच्चीस हज़ार के नीचे नहीं ट्रेड करना स्टार्ट करता तब तक ये थोड़ा सा पॉजिटिव है और लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ने की कोशिश करेगा, क्योंकि पच्चीस हज़ार सौ की पुट पे भी करीब करीब सोलह लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ऐड हो गया है। ठीक है, वही चीज़ हम चार्ट पे यहाँ पे देख रहे हैं। तो सिंपल सी चीज़ क्या है, आपको क्या नज़र रखना है, या तो आप अपना एक स्टॉप लॉस डाल दो। ठीक है, स्टॉप लॉस क्या डाल सकते हो, स्टॉप लॉस है आपका ये ब्रेकआउट लेवल, यानी ये ब्रेकआउट जब तक इसके नीचे ना निकले, यानी चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तर के नीचे ना निकले तब तक आप थोड़ा सा पॉजिटिव साइड पे ही रहिएगा। और अगर किसी को छोटा स्टॉप लॉस लगाना है तो वो आपका चौबीस हज़ार नौ सौ पैंसठ का है, टारगेट यही है आपका पच्चीस हज़ार नब्बे का। इसके ऊपर भी हो सकता है चला जाए, बट फिलहाल जो टारगेट ओपन है वो लाइफ टाइम हाई के आसपास का यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, कल फिर निफ्टी की एक्सपायरी होने वाली है, तो जाहिर सी बात है अगर हम बैंक निफ्टी का चार्ट देखें तो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है जो मैंने आपको यहाँ पे कल के वीडियो में बताया था। आप देख रहे हो ये यहाँ पे ये जब भी प्राइस आया है तो वहाँ से एक करेक्शन देखने को मिला है, यहाँ पे भी आया एक करेक्शन देखने को, अब ये यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो सिंपल सी चीज़ है, हमें जो भी यहाँ पे बाय और लॉन्ग करना चाहता है तो उसके लिए सिंपल सी चीज़ ये है, अगर कोई शॉर्ट करना चाहता है, मान लीजिए किसी का मन कर रहा है शॉर्ट करने का, तो शॉर्ट आप तभी करिएगा जब ये 51,000 के नीचे जाए, ठीक है ना। जब तक 51,000 के ऊपर ट्रेड कर रहा है इसको शॉर्ट मत करिएगा, क्योंकि कहीं से भी कोई भी बाइंग आ जाएगी और आप ट्रैप हो सकते हो, ठीक है। अगर किसी को बाय करना है तो सेम 51,000 का स्टॉप लॉस लगा के बाय कर सकता है। टारगेट जो लेके चल सकता है वो 51,750 तक के लेके चल सकता है। अब क्या ये मंथली एक्सपायरी है तो थोड़ा सा मार्केट कंसोलिडेशन के बाद हो सकता है आपको बैंक निफ्टी की एक्सपायरी और निफ्टी की एक्सपायरी में एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिले, बट फिलहाल जो दिख रहा है वो थोड़ा सा कंसोलिडेशन ही दिख रहा है, क्योंकि हम बहुत धीरे धीरे रिकवर हो रहे हैं। ग्लोबल मार्केट बहुत अच्छी तरीके से रिकवर हुए हैं। हम गैप अप गैप अप में यहाँ पे निफ्टी तो हमारा लाइफ टाइम हाई पे पहुँच गया, बट बैंक निफ्टी स्टिल थोड़ा सा अंडर परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। फिर निफ्टी की बात करें तो कल इसकी एक्सपायरी होने वाली है, तो देखो सिंपल सी चीज़ है, ये एक पर्टिकुलर लेवल है जहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया है 23,300 का, तो 23,300 यहाँ पे अगर ये होल्ड करता रहता है तो ऊपर आपको 23,500 के आसपास एक्सपायरी होती हुई दिखाई दे सकती है, है। और अगर इस हाई को निकालेगा तब ये ध्यान में रखिएगा, ऐसा नहीं है कि इस हाई के निकाले बिना, क्योंकि आज इसने ऑलमोस्ट देखा जाए तो ये एक रेजिस्टेंस ही फेस कर रहा था इस लेवल पे, अगर आप इस तरीके से मार्क करोगे तो बेसिकली एक चैनल बन गया है, ठीक है। तो चैनल के जिस साइड निकलेगा आप उस साइड ट्रेड प्लान कर सकते हो, नीचे निकलेगा तो शॉर्ट कर सकते हो तेईस तीन सौ के टारगेट के लिए, ऊपर निकलेगा तो बाय कर सकते हो तेईस पाँच सौ के टारगेट के लिए। तो छोटा मोटा मोमेंटम आएगा, इससे ज़्यादा मोमेंटम एक्सपेक्टेशंस थोड़ा सा कम दिख रहा है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव है तो गिरेगा तो है नहीं, थोड़ा बहुत ऊपर के लेवल पे कंसोलिडेशन ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा आपको अपनी क्वांटिटी में थोड़ा सा कम करके ही कामकाज कीजिएगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।